नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी का धन्यवाद हमारे पहले दो वीडियोस को इतना सराहने और अगले वीडियो के बारे में उत्सुकता जताने। दोस्तों, हमारे पास मौजूद shri mamai dev की भविष्यवाणी की किताब में दी गई जानकारी के मुताबिक मौजूदा हालात और घटनाओं में कितना समन्वय है, यह पता लगाने हेतु थोड़ी देरी से वीडियो बना पाए। इस इंतजार के लिए क्षमा चाहते हैं। प्रकरण पाँच में mamai dev के वेद कथन अनुसार विश्व की वर्तमान स्थिति का वर्णन है, जो कुछ इस प्रकार है। सूर्य का तापमान बढ़ेगा और आकाश से आग बरसती गर्मी पड़ेगी। दूर केंद्र से भूकंप आएगा, जमीन पहाड़ सब कांपने लगेंगे और धरती में दरारें पड़ेगी। रहस्यमय तरीके से मुश्किलियां आएगी। बादलों को काफी पवन लगते बरसात की कमी होगी। तूफान के चलते धूल की बारिश होगी। बारिश ज्यादा गिरने के बावजूद भी जमीन के तल का पानी ओवर नीचे उतर के पाताल में चला जाएगा। तभी इंसान इंसान के बीच भावनात्मक संबंध नहीं रहेंगे। उचित समय पर बारिश न होने पर देश में अंधाधुंध अराजकता फैलेगी। वर्षा ऋतु के बाद भाद्रपद और अश्विन महीने में बरसात होगी। ऐसे वक्त इंसान इंसान के बीच मर्यादा नहीं रहेगी। अन्न जल की कमी और रहने को जमीन की कमी होगी। मान सम्मान घटेगा और राजाशाही की प्रथा नाबूद होगी। पृथ्वी से सत, आकाश में पानी और ब्राह्मण में वेदों का अभ्यास कम होगा। लोगों में वेद वाणी का असर नहीं होगा, पर गुरु बाबाओं के मुख से निकले शास्त्र का असर रहेगा। यह कलयुग की निशानी है। ज्ञान वेद सब फिजूल हो जाएंगे। काफी धर्म गुरु अपने मन में रचाए ज्ञान का प्रचार करेंगे और कुछ पाखंडी दान भी मांगते फिरेंगे। धर्म घटेगा, लोभ बढ़ेगा और हर बात में खास करके बड़े पद को लेकर आंतरिक खींचातानी बढ़ेगी। पूरे संसार का पाप का घड़ा भर चुका होगा, धर्म का नाश होगा और पाप के भार से दबा होगा। तभी अलख यानी परमात्मा की कृपा मायसरिया पर होगी। यहाँ मायसरिया का अर्थ है एक विशिष्ट समुदाय जो शायद mamai dev के अनुयायी हो या फिर जो सामाजिक तौर पर समान अधिकार से वंचित हो, जिनका हमें स्पष्ट अर्थ नहीं मिल पाया। साथ ही निचले वर्ग की प्रगति होगी। कलयुग में अधर्मियों के घर झगड़े और अशांति होगी। ऐसे मनुष्यों की बुद्धि में अंगत हित के तहत बार बार बदलाव होते रहेंगे। सिर्फ कल्कि अवतार ही इनका उकेल ला सकते हैं। कलयुग का रहन सहन, खान पान, तंबाकू, दवा दारू, नशीले पदार्थों के सेवन से मानव शरीर में शक्ति की कमी के चलते कई बीमारियां होगी। इंसान झूठी कस्में खाकर अपने आप को सच साबित करेंगे। बड़े लोग छोटे लोगों से डरेंगे, बाप बेटे से डरेगा। ऐसे दिन कलयुग में आएंगे। एक जंगल में दो शेर राज नहीं करते, दो सूरज नहीं होते, किंतु कलयुग में एक राज्य में दो राजा राज करेंगे। यहाँ केंद्र और राज्य सरकार का उल्लेख है। कलयुग में अधर्म के चलते मनुष्य की मुसीबतें ज्यादा है। शासक और प्रजा में वाद विवाद होगा, जो मौजूदा हालातों से हम देख सकते हैं कि कई हद तक सही साबित हो रहा है। धर्म की स्थापना के लिए भगवान अवतार लेंगे। मातंग देव यह बात वेद के जरिए अपने अनुयायी को बताते हैं।
पूज्य shri mamai dev एक वक्त पत्ते से बनी कटोरी में दूध पी लेने के बाद जमीन पर रखते हैं। उस समय कटोरी में बचा थोड़ा दूध एक भेड़िया चाट लेता है। shri mamai dev का जूठा दूध पीने के कारण भेड़िए को भविष्य के बारे में ज्ञान हो जाता है। भेड़िया shri mamai dev को बताता है कि किस प्रकार सन 2028 के बाद पृथ्वी पर से कर्म की व्याख्या मिट जाएगी, संबंधों में से लगाव नष्ट होगा, जागरूकता और सहनशीलता नहीं रहेगी। इसलिए मुझे धरती पर जन्म मत देना, ऐसी इच्छा भेड़िया shri mamai dev को व्यक्त करता है। संसार में न्याय नहीं मिलेगा, लोग अंदर ही अंदर झगड़े करेंगे और समाज में छोटे बड़े की मर्यादा नहीं रहेगी। अच्छे लोगों को हटाकर बुरे और नालायक लोग राज करेंगे। पूज्य shri mamai dev के कथनों के अनुसार कलयुग में सिर्फ 20% लोकसंख्या होगी और इनमें से कुछ देवता भी होंगे, यानी इस कुल 20% में इंसान और देवता दोनों रहेंगे। shri mamai dev के अनुसार 3 करोड़ मायसरिया लोग और सतवियु यानी mamai dev के वंशज एकांत में रहेंगे और जाहिर जीवन से दूर रहेंगे। पुराने समय में सिंध में एक नगर समय शहर था और जाम समा की राजधानी थी। shri mamai dev मायसरिया को चेतावनी देते हैं कि सिंध में पापाचार बढ़ जाएगा और कण कण में बिखर जाएगा। कलयुग के अंत में सिंधु नदी में बाढ़ आते सिंधु प्रदेश और kutch के कुछ हिस्सों में पानी फिर जाएगा, इसलिए वहां से स्थलांतर कर कहीं और बसने को सलाह दी। इसी कारण ऊपर बताए कथनों में मायसरिया और सतवियु यानी mamai dev के वंशज का एकांत में रहते जाहिर जीवन में नहीं दिखने का वर्णन है। दोस्तों, यहाँ तक हमने भूतकाल और वर्तमान के बारे में की गई mamai dev की भविष्यवाणी के बारे में जाना, जो किस प्रकार सच साबित होती दिखी। अगले वीडियो में हम भगवान कल्कि अवतार के जन्म के बारे में की गई भविष्यवाणी के प्रकरण का वर्णन करेंगे। तब तक के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और देखते रहिए इतिहास गाथा। धन्यवाद।